नमेश्गार दोस्टों, आप शभी का बहुत बहुत श्वागते दोस्टों मुझे पता है कि आप अपने जिवन काल में बहुत ही दुखी हो मुश्वत चे बाहर निकल नहीं पा रहे हो दोस्टों आपको बता दें कि आप अगर एक बार मुश्वत में चले जाए तो दोसों वहां शे आपको उम्मित की नई किरन नहीं देखती जिन से आप उपने जूनकाल को दो बारा शम्माल सकें जे दोसों अंदर शे आपको अभी भी बहुत गुटन शे महसुश हो रही है कि कब हमारी यह परिशानी खत्म हो जाएंगी कब हमें इस दुखों से चुटकरा मिलेगा तो दोसों अब वक्त आ गया है जे दोसों आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंततक जरूर देखेगा जे दोसों अगर आपकी जीवन में शारी परिशानी का उपाई बताने वाले हैं आकिर कौन सा वज़ा है जो कि यह दुख आपका खत्म नहीं हो रहा है जे दोसों दोसों कुल बाहरा राशियों में शे आप एक एक एशी राशी है जिनको सबसे ज्यादा दुख जहलने पड़ रहे हैं दोसों पिछले तिन सालों में आपका जीवन बिल्कुल ही शुन शाह हो गया है दोसों आप कभी भी अपने जुनकाल में अच्छी तरशे चै दुख के दिन खत्म होंगे जिया दोसों तो दोसों आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और शुरूश लेकर अंत तक जरूर दिखेगा दोसों इस वीडियो में हम आपकी जुनकाल की शारी दुखों की शारी परिशानों की और शारी तकलिफ की जो कि आप इसे उबर जाए शारी दोसों आपको कौन सी अब विशेज बातों के ध्यान रखना चाहिए ताकि आप दोबारा इस मुशिवत मनना पड़े इसलिए दोस्तों आज की वीडियो को अंत तक देखना आपके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है उसे पहले दोसों सर पर करेंगे जिया दोसों तो आए दोसों बात करते हैं उसे पहले दोसों अगर आप वभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो दोसों शब्सक्राइब कर लें शाती शायड में लगे बैल आइकन को भी प्रेश कर दें ताकि दोसों आने वाली शभी परकार की ज्यान वर्तक वीडियो आप शबी तक सबसे पहले पहुंश के दोसों वीडियो को प्रारम करते हैं दोसों आप लोग ने अपने जिवनकाल में पिछले शमिंतराल में हर मोशम को देखा है आपने हर मोशम को जहला भी है यहां पर हम आपको मोशम यानि शमय की बात कर रहे दोस्तों मोश्रम का मतलब शमय है दोस्तों आपको बता दी कि आपने हर तरह की मोश्रम को देखा है हर शमय में हर परकार की पिस्ति और सिच्विशन को जहला भी है अपने जियोन में अच्छा भी देखा है तो आपने अपने जोन में बुरा भी जरूर देखा है दोस्तों आपने अपने जोन में खुश्या जहां देखी है वहीं अपने जोन में गम भी आपने देखा है दोस्तों पिछले शमिंत्राल में आपने उम्मीद भी रखी है आपने अपने उम्मिद लगाई बेठे हैं कि आने वाला हमारा कल बहुत ये अच्छा होने वाले हैं आपने सोचा है कि आने वाले शुम में हमारी किशमत जरूर बदलेगी और आप अपने मन में ये सोचते रहते हैं दोस्तों आपको बता दें कि आपने पिछले शुमे द्राल में यह भी सोचे हैं कि आने वाले शुमे में हमें पहतरी परिणाम जरूर देखने को मिलेंगे शाति आपको बता दें कि दुख में दर्द में चाहे आप कितनी भी तकलीफ में क्यों ना हो आपके चेहरे पर मुश्कुराट हमेशा बनी रहती है दोस्तों आप अपने दुखों को किशी के शात व्यक्त नहीं करते हैं या पिर कर भी नहीं पाते हैं दोस्तों आपको बता दें कि आपके मन में बहुत कुछ करने की एक्षाएं होती है कुछ करने की कुछ बनने की अनेक एक्षाएं अनेक तमयना ही रहती है आपके मन में कुछ ऐसे भी तमयना ही होती है कि आप अपने जियों में जो आपके मनपशंद चीज़ हैं आप उन्हें प्राप्त कर सकें आप उन्हें मनपशंद की चीज़ों को मनपशंद के कालियों को करें और जिस लेवल पर जाना चाहते हैं उसे प्राप्त करें लेकिन दोस्तों आप उश्रमे की मार और घर की महतमों जुमितारियों को देखते वे पीछे अरज आते हैं या फिर कहें पर आपको उश्रमे की रिश्वी मार पड़ती है कि आप अपने अर्मानों को अपने अंदर ही दबा लेते हैं शादे दोस्तों आपको बता दें कि आप जानते हैं आप जिस इस्तिती पर है जिस भी लेबल पर है जो भी कारी को अपने अचिप किया है वो आपकी मंजिल नहीं है आप बने जोन में अभी भी शंतुश नहीं है आपके बड़े शपने हैं आप बड़े उंचायों पर जाना चाहते हैं ऐसी आप कोशिश भी हमेशा कर रहे आप बड़े लोगों को देख कर अपने शपनों को देख कर अपने मन में हमेशा एकछा बनाते रहते हैं कि हमें अपनी मंजिल एक नाई दिन जरूर मिलेगी और आप जहां हैं वहाँ पर आप खुश नहीं हैं लेकिन दोस्तों यहाँ बात भी बिल्कुर शाते हैं कि आप लोगों ने कोशिश करने में कोई कसर ने छोड़ी आप से जितना हुश्चका आप जितना प्रयाश कर सकते थे आपके कुश महत्मुन शपने हैं जो आज भी पूरे नहीं हुए हैं आज भी अदूरे हैं और उनको प्राप्त करने की जो ललक है जो तमना है वो आपके अंदर अभी भी है इसके साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि आप जिनके लिए महत्मुन कारी को छोड़कर उनके इसके शायता करते हैं दिलो जान से उनकी हेल्प करते हैं आखिर वो ही आपको धोगा दे देते हैं और जब आपको उनकी जरत पड़ती है तो दोस्तों पीट पीजे करके आगे चल देते हैं इसके साथ हम आपको बता दी कि आपकी जोन में कुछ यसे भी गटनाई गटित ह जो आपको सुचने पर मजबूर कर देती है और बहुत ज़्यादा धर्धना घटनाई भी घटी है यहां तक कि आप अपने पूरू श्मय को याद करके बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाते हैं कभी आप अकेले में बेटते हैं तो यह सोचते हैं कि आपके जुन में जो आप करना चाहते थे, जहां पर आप पहुंचना चाहते थे, वहाँ पर अभी भी पहुंच नहीं पाये हैं, इसके लिए आप पूरी कोशिज भी कर रहे हैं, आप अपनी मंजिल को प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, क्या हुआ कौन सी वज़ा है कॉनशा कारण है जिससे आपको शबलता अभी तक नहीं में बहुत बहुत कारण है लेकिन कुछ मुख के कारण है जिनकी वज़ाशे आप अपने लक्ष तक अपनी मनजिल तक नहीं पहुंच पा रहे हैं पहला कारण है दोखा दोस्तों आप अपने जियोन में जिनके उपर बिश्वास करते हैं उनकी इशाता कर उन्हें आगे बढ़ाते हैं जिनको आप अपने शारी जानकारियां भी देते हैं वही लोग आपको दोखा भी देते हैं और आपको नुक्षान हो जाता है इसे के शाथ हम आपको पिता दें कि दोस्तों आप कोई भी कारी करते हैं तो उसमें जल्दबाजी और उतावले से कारी करते हैं उसके कारण भी आप अपने मलजिल को प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं और आपके जियोन में खराब प्रतिती का निर्मान हो रहा है लेकिन दोस्वम आपको बिता दी कि जो बीद गया शो बीद गया अब उश पर आग को विचार करने की जरत नहीं है उशे तो आप ठीक नहीं कर सकते लेकिन एक बात तो सच है कि बितावश्व में आपको बहुत कुछ शिखा गया है और अपने जरूर कुछ अच्छा नुभ कौन बीच में रहकर अच्छे अच्छी बातें करते हैं और पीट पीचे कौन बुरायां करते हैं अब आपको श्वी परकार की सिख को लेने के बावजूद जियोन में आगे बढ़ने की जरते हैं और आप आगे जानते हैं आपको केश्व परिडाम देखने को मिलेंगे त लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि यह श्मेवावधी में आपकी प्रशानियों कंत होगा आपको इस्वा मशुर होगा कि आपने पिछले श्मेट जो भी गावाया है वह यह मिल रहा है दोस्तों आपका पूरा वक्त अब धीरे धीरे श्माप्त हो रहा है दोस्तों येश में कोई भूमे शम्मंदी घरित परोफ्त का काम शंपन हो सकता है धर्म कर्म शम्मंदी कारियों में भी आपकी विसे से समय रूजी रहेंगी तथा आपका निश्वार्त योगदान शमाज में भी आपका मान शम्मान और फिर जट परतिष्टा में भी बड़ोतरी करने वाले हैं दोस्तों येश में आर्तिक रिस्टी भी आपकी बहतर रहेंगी इसको प्रान दोस्तों येश में अगर आपके शावधनी को लेकर बाद करें खर्चे भी बढ़ेंगे अपनी फ्यूजल खर्ची पर आपको येश में अंकोश लगाना चाहिए दोस्तों कि कास प्यक्ति के दौरा ही आपको कुछ नौकशान येश में होते हैं दोस्तों यश्म में बहतर होगा कि भारी शंपर कोश्य आपको दूरी रखना चाहिए दोस्तों प्रस्थिती को कुरोध के बजाए शांती पुन तरिकेशे निप्टाएं तो आपके लिए ज्यादा कुछ लिए रहेगा और इसको प्राण दोस्तों यश्म में आपके लिए से में होंगे आपको बता दें कि किसी के भी शाथ मिल जूल कर काम करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है दोस्तों यश्म में आप अपने विचारों पर अड़े रहने के वज़शी किसी के शाथ भी आपका एक मत नहीं होगा इसलिए खुद ही काम को पुरा करने के आपको आपके लिए समय होंगे आपको बता दें कि दोस्तों आपकी राश्य के लिए जो समय होंगे जो ग्रह हिस्तिति होंगे यह बहुत ही उत्तम समय होगा बहुत ही अच्छे ग्रह हिस्तिति होंगी दोस्तों यह बता दें कि आपकी योगतावा फिर छमता खुल कर लोगों के शाम ने जाहर होने वाली है दोस्तों वुद्यार्थियों को केरिया明द्टी की zemahka, शमधान बीयशमे मिलेगा, आप अपनी किसी कमजोरी परबीज़यक भीयशमे हाशिल करने वालेहे दोस्तों प्रतू आलश को अफिर जॉदा बोज मस्ती के शमय को ययशमे वश्ट करें यह आपको बताते हैं कि अब आपको अपने उनकाल में कौन से उपायों का कौन से मंत्रों का जाप करना चाहिए ताकि यह दुख के दिन आपके खत्म हो जाए जया दोस्म आप शुवी को बताते हैं कि TW आपको बताते हैं कि कि आखिर आपको कौन से उपाय करना चाहिए कौन से मंत्र का आपको जाप करना चाहिए ताकि दोसुण जो भी आपके जुनकाल में जो की हनुमान जी दुवरा शित है दोसों यह मंत्र आपकी जुनकाल की शारी प्रेशानियां शारी दुख को जड़शे ही खत्म कर देंगी तो दोसों इस मंत्र को आप ध्यान से जर्व शुनेगा जह दोसों मंत्र है ओम हनुमान पहलवान वर्ष बरहा का जवान हात में मंत्र को दोबारे से सुनेगा मंत्र है ओम हनुमान पहलवान वर्ष बाहरा का जवान हात में लड़ू मुख में पान आओ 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 बाबा हनुमान नो आओ तो दुवाही महदेव गौरा पर्वति की शब्द शांचा पिंड कांचा फूरो मंत्र इश्वरो वाच्चा की दोसों इश मंत्र का पनुष्ठान मंगलवार या पिर शनिवार शे आरम करें हनुमान जी को शिंदूर का चोला जनेव, हडाव, लंगोट, दो लड़ू और दोवाजा चड़ावें इश के बाद पर्तिक मंगलवार को वयत रखें लाल वस्त्र धारन करें तथा लाल चन् मंत्र के दश मलाएं परति दिन जपें यह कर्म तीन महिनें तक करें शदा पवित्र रहें हनुमान जी दर्शन देंगे, उस्यों में जो चाहे वें सबी मांग लेना जिवनकाल के शारी दुख खत्म कर देंगे, शंकर शमिश्याओं से शंकर मोचन आपको दूर रखेंगे ज्यादोसों और कमेंट बॉक्स में शच्चे मन से जय हनुमान जरू लिखेगा और शादोसों और श्यदी जानकारी के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद